मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर नजर रखें।
अगले 48 घंटों में प्रदेश के इन 10 जिलों में आंधी तूफान के साथ होगी झमाझम बारिश। मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट। आपको बता दें, पिछले कई दिनों से प्रदेश के मौसम में निरंतर बदलाव देखा जा रहा है। दरअसल अभी जियो जियो अक्टूबर का महीना समाप्त हो रहा है, वैसे वैसे प्रदेश में सर्दी का प्रभाव आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा है। वहीं एमपी के अधिकांश जिलों में रात के टेम्परेचर में भारी कमी रिकॉर्ड की जा रही है। मौसम कार्यालय के अनुसार अभी हवाओं का क्रम भी उत्तरी होने से प्रदेश में तेज सर्दी पड़ने का दौर प्रारंभ हो गया है, जहां कल यानी कि गुरुवार को नौगांव समेत कई जिलों में टेम्परेचर 15 डिग्री से बेहद न्यून रहा। आज से रात्रि की पारी में हल्की से कमी रिकॉर्ड की जा सकती है। वहीं अभी आगामी चार से पाँच दिनों तक मौसम इसी तरह बना रहेगा, लेकिन नवंबर माह के पूर्व सप्ताह से तीव्र सर्दी का सिलसिला प्रारंभ होने का अंदेशा जताया जा रहा है। वहीं छत्तीसगढ़ में मौसम विशेषज्ञों का कहना है कि छत्तीसगढ़ में तीस अक्टूबर से पूर्वी सर्द हवाओं के आने से आने में कम टेम्परेचर से में वृद्धि प्रारंभ होगी और ठंड का प्रभाव कम रहेगा। एमपी मौसम कार्यालय के मुताबिक पाकिस्तान के इर्द गिर्द एक वेस्टर्न डिस्टर्बेंस द्रोणिका के रूप में एक एक्टिव हो रहा है। इसके साथ ही मध्य प्रदेश में भी एक प्रति साइक्लोन चक्र बना हुआ है। इस कारण टेम्परेचर में परिवर्तन देखने को मिल रहा है। आज प्रदेश के सभी जिलों का मौसम साफ बने रहने का अंदेशा जताया गया है। इस बीच अधिक से अधिक टेम्परेचर में तो अत्यधिक वृद्धि नहीं होगी, लेकिन कम से कम टेम्परेचर में मंदी आने की प्रबल आशंका बनी हुई है। अगले 24 घंटे के दौरान अंडमान निकोबार द्वीप समूह, केरल में हल्की से मध्यम बारिश के साथ एक या दो स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है। शेष पूर्वोत्तर भारत, तमिलनाडु, लक्षद्वीप और तटीय आंध्र प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश संभव है। देश के बाकी हिस्सों में मौसम शुष्क रहेगा। झारखंड की राजधानी रांची में अब तक ठंड दस्तक दे चुकी है। सुबह शाम हल्की ठंड हवाएं चल रही हैं। मौसम केंद्र के अनुसार बताया जा रहा है कि तीन दिन नौ मई न्यूनतम तापमान में गिरावट देखने को मिल सकती है। विभाग के अनुसार राजधानी रांची, देवघर, सिमडेगा, पूर्वी पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां, गोड्डा, पाकुड़, साहिबगंज, बोकारो और धनबाद में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। अन्य जिलों में आसमान पूरी तरह से साफ रहेगा और धूप खिली रहेगी। बिहार में अब तक ठंड पूरी तरह से पांव पसार रही है। हालांकि सुबह में अभी भी लोगों को गर्मी का एहसास होता है, लेकिन रात के समय खासतौर पर ग्रामीण इलाकों में ठंड बढ़ चुकी है। मौसम विभाग के मुताबिक सुबह के समय प्रदेश के अधिकांश हिस्सों में धुंध देखने को मिलेगी। विभाग ने बताया है कि पाँच दिन तक मौसम के ऐसे ही बने रहने की संभावना है। उत्तर प्रदेश में एक नवंबर तक मौसम फिलहाल शुष्क बना रहेगा। इधर दीपावली से पहले एनसीआर में हल्की से मध्यम हवा की सेहत बिगड़ने लगी है। सबसे प्रदूषित शहरों की सूची में यूपी के कई शहर हर रोज शामिल हो रहे हैं। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक पश्चिमी हवा के कारण मौसम का मिजाज बदल रहा है। पश्चिमी हवा के कारण आसमान साफ हो रहा है। इससे दिन में गर्मी और रात में ठंड हो रही है। मौसम पूर्वानुमान एजेंसी skymet weather की माने तो आज तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश के दक्षिणी तट, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह और लक्षद्वीप में हल्की से मध्यम बारिश संभव है। साथ ही पूर्वोत्तर भारत में कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। दक्षिणी प्रायद्वीप में हल्की से मध्यम बारिश की गतिविधियां धीरे धीरे तेज हो जाएंगी और उत्तर पूर्वी मानसून अगले अड़तालीस घंटों में लगभग दो दिन में सक्रिय हो जाएगा।